नमस्कार दोस्तों तो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स का सीजन शुरू हो गया है और तो आपको पता ही है बड़े बड़े जो भी हाउसेज हैं अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट शो करने वाले हैं। इसका भी फरवरी में रिजल्ट आने वाला है तो एस्टिमेशन पता होनी चाहिए क्योंकि लॉन्ग टर्म में यही काम आता है। देखिए मार्केट अगले महीने थोड़ा गिर सकती है, संभल के रहना होगा अगला एक महीना, सबको याद रखनी चाहिए ये बात। लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा और कोई बाइंग सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है, ये भी याद रखिएगा। देखिए अगर रेवेन्यू की बात करें, रेवेन्यू क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो नहीं बढ़ने वाला, पर ईयर और ईयर 1200 करोड़ के करीब 15,600 करोड़ के करीब रहेगा। और क्वार्टर टू के मुकाबले अगर मैं रेवेन्यू की बात करूं तो 400 करोड़ के करीब करीब कम रह सकता है। देखिए क्योंकि गर्मी से सर्दी में जब ट्रांजिशन होता है तो ऑब्वियसली आपकी पावर की डिमांड कम हो जाती है। दूसरा अगर अबिटा की बात करते हैं तो अबिटा बढ़ते हुए दिखाई देगा हर एक मामले में। अगर ईयर और ईयर बात करें तो 800 करोड़ से ज्यादा बढ़ेगा, अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बात करें तो 100 करोड़ के करीब करीब बढ़ेगा। प्रॉफिटेबिलिटी भी बढ़ने के चांसेस हैं क्योंकि दो मेन रीजन है, वो भी आपको अभी थोड़ी देर में बताऊंगा मैं आपको। प्रॉफिट डबल होने के चांसेस हैं अगर मैं ईयर ऑन ईयर बात करूं तो। क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी 200 करोड़ के अराउंड अराउंड प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ने के पूरे पूरे चांसेस है। तो रिजल्ट बहुत शानदार रह सकता है, बट दो मेन चीजें देखने वाली होंगी। एक तो आपका लो फ्यूल कॉस्ट होगा जिसकी वजह से दूसरा रिन्यूएबल सेक्टर कैसा परफॉर्म कर रहा है ये भी आपको नजर रखनी चाहिए। देखिए कोई बाइंग सेलिंग रिकमेंडेशन ही है और ये सिर्फ एस्टिमेट्स हैं और एस्टिमेट ऐसे रह सकते हैं और थोड़ा ऊपर नीचे भी हो सकते हैं। तो रिजल्ट बहुत शानदार रहने वाला है, स्टॉक पे नजर रहेगी, पर अगला एक महीना थोड़ा टफ होगा, ये भी याद रखिएगा दोस्तों।